नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल बहुत ही बड़ी अपडेट है वो एंटी की तरफ से निकल क्या रही है आपका रजल्ट है वो जल्द ही आने वाला है कब तक आएगा और मतलब यह मैं खबर आपके लिए जो न्यूज लेके आया हूँ यह किस हिसाब से आप को किस प्रेक्ट के आदार पर यह बता रहा हूँ कि आपका रजल्ट है वो जल्द ही आने वाला है आपको एक तारीक भी मैं बताने वाला हूँ कि उस तारीक को आपका रजल्ट है वो कनुफरम आ जाएगा आप व्यसक को देख लेना यहाँ पर आपको मैं दिखा देता उसका scorecard है वो release कर दिया गया है result उसका आ चुका है scorecard यहाँ पर आप website पर जा के देख सकते हो नो तारिक को जिसका exam था आप से तीन दिन पहले जिसका exam था उसका 23 तारिक को result है वो declare कर दिया गया है तो अब आपका जो result आने वाड़ा है नीट वाला को result आने वाला है इससे आप या आप मनों कि भी तीन दिन बाद जैसे आपका exam था तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर NTA time लेगा तो 5 दिन ले लेगा इससे ज़्यादा नहीं लेने वाला तो आपका result नीट वाला को result आने वाला है देखिए 26 तारिक तक का तो आए बोर्ड हो या ज़े इनिट पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो उसका solution है फिलो एप अपने डाउट को किसी भी time clear करें in these three easy step सबसे पहले इस एप को प्ले स्टोर या एप स्टोर से डाउनलोड कर लें अपने phone number से easily sign up कर लें अपने question का picture लें या उसे type करके submit कर लें और फिलो आपको 60 second में इंडिया के top expert से live call पे connect कर देगा so guys it's simple have any question then ask फिलो इस एप का link निचे description में मिल जाएगा वहां से आप इसे डाउनलोड कर लें एक प्रकार से registration करना है उसमें ठीक है जो correction जो कोई बंदा नहीं कर पाया था उसको time दिया गया है NTA की तरब से क्योंकि बहुत ज़्यादा ऐसे बंदे थे मुझे भी कमेंट बहुत से बच्चों के आई कि वाई हमारी ये दिक्कत है कि हमने जो registration है वो नहीं किया क्या हमारा result है वो आ जाएगा तो उनको मुलब ऐसे बंदे बहुत थे तो उनको यहाँ पर time है वो NTA के तरब से दिया गया है अब आपका देखिए 27 या 28 का रजल्ट आपका दे दिया जाएगा ठीक है 27 या 28 को ठीक है पहले मैंने आपको बताया था कि best week में आपका आ सकता है क्योंकि जो दो बंदे दूसरे थे जो जिनका मुलब Bombay High Court ने बोला है कि वे इनका एक्जाम फिर शेक रहा हो तो उनका मतलब बाद में भी हो सकता है लेकिन आपका result है वो पहले मतलब दो बंदो के लिए जो 16 लाख बंदे है उनको रोका नहीं जा स कि उनका आपका नहीं बंदे लिएन को बंदे है कि बंदे और सması उनका बंदे है कि अ आपका बंदे हूएल को व जो लीघ जब